Hello guys, welcome back my channel. Guys, आज हम एक नई रेसिपी लेके आए हैं आप लोगों के लिए। शायद आशा है कि आप लोगों को ये रेसिपी ज़रूर ही पसंद आएगी, तो आप लोग इस पर रिस्पॉन्स ज़रूर दें मुझे। तो चलिए शुरू करते हैं। लेकिन गाइस, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें और शेयर भी कर दें और लास्ट तक वीडियो देखें, तभी रेसिपी ठीक से समझ में आएगी। तो आप लोग इस पर रिस्पॉन्स ज़रूर दें मुझे, मुझे आपके कमेंट का इंतज़ार रहता है। तो चलिए शुरू करते हैं। ये एकदम अलग हटके रेसिपी है। गाजर से आपने कई प्रकार की रेसिपी बनी हुई खाई होंगी। गाजर का हलवा तो हर किसी ने ही खाया होगा, इस प्रकार की रेसिपी शायद ही किसी ने खाया होगा। तो इसको आप गाजर का रसगुल्ला भी बोल सकते हैं। तो देखिए, ये गाजर हमने धो के साफ़ करके ले ली है, इस तरीके से बारीक बारीक कट कर लिया है। ये देखिए, तो गाजर हमारी कट हो चुकी है, इसको एक साइड में रख देंगे। और अब हम ये एक बर्तन लेंगे, इसमें हम एक कटोरी चीनी डालेंगे चाशनी बनाने के लिए। तो एक कटोरी हमने चीनी ली है, एक कटोरी ही हम पानी लेंगे। इसी कटोरी से सारा मेजरमेंट करेंगे हम और गैस को ऑन करके हम इसकी चाशनी बनाएंगे। तो ये देखिए, हमने गैस ऑन कर दी है और इस तरीके से हम चलाते रहेंगे, जिससे हमारी चीनी है जल्दी मेल्ट हो जाएगी। और जब तक चीनी मेल्ट ना हो तब तक गैस का फ्लेम लो रखें। मेल्ट होने के बाद में आप मीडियम हाई कर सकते हैं। और दो इलायची हमने कूट के इसमें डाल दी हैं, ये देखिए। और चीनी मेल्ट होने के बाद हम पाँच मिनट ही इसको उबालेंगे तो हमें चाशनी तैयार हो जाएगी मेरी। ये देखिए, इस तरीके से चिपचिपी हो चुकी है। जिस तरीके की हम रसगुल्ले की चाशनी बनाते हैं उसी तरीके से हम इसकी चाशनी बनाएंगे, क्योंकि ये एक तरीके से देखा जाए तो ये गाजर के रसगुल्ले ही हैं। तो ये देखिए, अब हमने मिक्सर जार ले ली है और मिक्सर जार में हम गाजर को डाल के पीस लेंगे, इसका पेस्ट बना लेंगे। तो हम चेक कर लेते हैं। ये देखिए, अभी अच्छे से गाजर नहीं पीसी है, तो इसको हम फिर से पीस लेंगे। हमें अच्छे से पिसी हुई गाजर चाहिए। ये देखिए, अब हमारी गाजर एकदम अच्छे से पिस चुकी है। तो अब हम एक कढ़ाई लेंगे, उसको गरम करेंगे और उसमें हम एक चम्मच घी डालेंगे। सर्दी का मौसम है, घी एकदम जमा हुआ है। तो ये देखिए, हम घी को पहले पिघला लेंगे इसको। तो ये देखिए, हमारा घी है मेल्ट हो चुका है। अब हमने जो गाजर पीस के रखी है उसको हम इसमें डालेंगे। ये बहुत ही टेस्टी एक स्वीट तैयार होगी। आप खाएंगे तो आप कहेंगे पहले मुझे क्यों नहीं पता था। इस तरीके से आप बना के ज़रूर खाएं, बहुत ही टेस्टी है और हेल्दी भी है, आपको ज़रूर पसंद आएगी। तो देखिए, इस तरीके से हम छः से सात मिनट चलाते हुए भून लेंगे गाजर को।
तो देखिए हमारी गाजर लगभग भुन चुकी है। अब हम इसमें दूध डालेंगे। उसी कटोरी से हमने दो कटोरी दूध लिया है और दूध डालने के बाद इस तरीके से मिक्स करेंगे कुछ देर और पकाएँगे हम। तो देखिए इसमें अच्छे से उबाल आ रहा है और अब हम इसमें डालेंगे सूजी, यानी कि रवा। उसी कटोरी से हम एक कटोरी सूजी लेंगे। इस सूजी के वजह से ही हमने दो कटोरी दूध लिया है और इसको हम अब मिक्स करते रहेंगे, कंटिन्यू चलाएँगे। और ये चलाते ही चलाते, देखते ही देखते ये देखिए एक डो जैसे शेप में आना शुरू हो गया है। तो इसका हमें एक डो जैसा शेप लाना है। तो इस तरीके से हम चलाते रहेंगे, मिक्स करते रहेंगे। ये आप देख पा रहे होंगे इसका डो जैसा तैयार हो चुका है। अब हम गैस को बंद कर देंगे और ये गाजर के डो को हम एक साइड में रखेंगे इसको ढककर। और अब हमने एक दूसरी कटोरी ली है और इसमें हम लेंगे मिल्क पाउडर, यानी कि सूखा दूध। ये हमने चार से पाँच चम्मच लिया है मिल्क पाउडर। आप चाहें तो इसमें ड्राई फ्रूट्स वगैरह डाल सकते हैं और नारियल का बुरादा भी इसमें डाल सकते हैं। तो हमने कुछ भी ड्राई फ्रूट्स नहीं लिए हैं, मिल्क पाउडर लिया है और ये दो से तीन चम्मच हमने दूध लिया है और इसको मिक्स करेंगे। तो ये देखिए हमारा मिल्क पाउडर का भी एक डो जैसा तैयार हो चुका है। ये देखिए हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो मिल्क पाउडर का एक डो जैसा बन गया है, खोया जैसा बन के तैयार है। तो अब ये गाजर का जो डो था उसको हम थोड़ा सा हाथ में लेंगे, इस तरीके से इसको हाथ से मैश करके और एक पेड़े जैसा शेप देंगे और बीच में हम थोड़ा सा गड्ढा जैसा बनाएँगे और बीच में रखेंगे मिल्क पाउडर के डो को इस तरीके से। और इस तरीके से बीच में रखने के बाद में हम इस तरीके से इसको बंद कर देंगे। ये देखिए, बंद करने के बाद में हम इस तरीके से इसको पेड़े जैसा शेप देंगे। ये देखिए हमारा जो स्वीट का शेप है दे दे दिया है हमने, पेड़े जैसा शेप दिया है हमने इसको। और आप रसगुल्ले का शेप भी दे सकते हैं, लेकिन ये शेप मुझे ज़्यादा अच्छा लगा और ये फ्राई करने में भी आराम रहेगा, तो इसलिए हमने इसको पेड़े जैसा शेप दिया है। ये देखिए इसी तरीके से हम सारे डो से रसगुल्ले बना के तैयार किए हैं। ये देखिए अब हम इसको फ्राई करेंगे। तो फ्राई करने के लिए हमने देखिए कढ़ाई है गर्म होने के लिए रख दी है, गैस को ऑन कर लिया है और हम घी में ही फ्राई करेंगे। आप चाहें तो खाने वाला कोई भी ऑयल ले सकते हैं। तो हमारा घी है गर्म हो चुका है, तो इसमें हम डाल के इसको फ्राई करेंगे।
इस तरीके से हम डाल देंगे। तो ये देखिए हमारे जो रसगुल्ले हैं एक तरफ से फ्राई हो चुके हैं, तो हम इसको पलट देंगे और थोड़ी सावधानी से पलटें, नहीं तो ये टूट भी सकते हैं। और देखिए हमने दोनों तरफ से इसको फ्राई कर लिया है, गोल्डन कलर जैसा आ गया है। अब हम इसको निकाल लेंगे। एकदम अच्छा कलर आया है, ये देखिए। और निकालने के बाद हम गर्मा गर्म ही इसको चाशनी में डाल देंगे और इसको हम कम से कम एक घंटे के लिए चाशनी में ही छोड़ देंगे, जिससे इसका सारा जूस है चाशनी का इन रसगुल्लों में घुस जाए। ये देखिए, तो ये देखिए एक घंटा हो गया है। अब ये खाने के लिए बिल्कुल तैयार हैं। ये देखिए बहुत ही टेस्टी बनी है। अब हम इसको आपको कट करके दिखाएंगे। बीच से एकदम वाइट कलर सा निकलता है, तो बहुत ही देखने में भी अच्छा लगता है और खाने में भी। गाजर हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही ज़्यादा लाभदायक होती है, तो इस तरीके से क्यों ना खाएं। गाजर का हलवा तो कई बार खाया होगा। तो देखिए एकदम नए तरीके से स्वीट तैयार है। आप भी बनाएं और वीडियो।